आज इसमें दो घटनाक्रम नए जुड़े इस परिदृश्य पर। पहला, भारतीय जनता पार्टी के एक एम एल सी को अचानक से अद्भुत ज्ञान प्राप्त हुआ और उन्होंने ऐलान कर दिया कि हमारी सरकार राज्य में ब्राह्मणों के लिए जीवन बीमा और चिकित्सा बीमा लाएगी। मैं तो जब उनका बयान पहली दफा देखा मैंने, तभी मैं समझ गया कि ये तो संभव नहीं किसी सरकार के लिए, वो भाजपा की हो, कांग्रेस की हो, लेफ्ट की हो, राइट की हो, किसी की हो, मध्यमार्गियों की हो, वामपंथियों की हो, दक्षिणपंथियों की हो, इससे कोई फर्क नहीं। संविधान के मुताबिक ये संभव नहीं कि ब्राह्मणों के लिए बीमा, कायस्थों के लिए इंसेंटिव, राजपूतों के लिए वो निःशुल्क भोजन, ऐसा थोड़ा ना हो सकता। और ऐसा कैसे संभव संवैधानिक व्यवस्था में? दो तीन घंटे हंगामा मचा और कुछ उन विधायक जी की डांट फटकार भी हुई होगी। तो उन्होंने कहा कि भाई नहीं, ये मेरी व्यक्तिगत राय है। हालांकि जब पहले उन्होंने घोषणा की थी तो कहा था कि सरकार इस पर बहुत जल्दी निर्णय लेगी, प्रस्ताव तैयार हो रहा है। तब वो वहां तक गए कि प्रस्ताव तैयार हो रहा है। ऐसा लगा उनकी बात से कि प्रस्ताव तैयार करवाने में उनकी भूमिका है। बाद में उन्होंने हाथ झाड़ लिया, बोले ना भाई ये तो मेरे मन की इच्छा थी, चलो ठीक। उससे भी बड़ा एक घटनाक्रम घटा और यह घटनाक्रम भारतीय जनता पार्टी के लिए चिंता का विषय है। उनकी ही पार्टी के एक सुल्तानपुर के एक विधायक ने बीस तारीख से जो सत्र हो रहा है विधानसभा का, उसके लिए विधानसभा सचिवालय को एक अपना प्रश्न भेजा, जिस प्रश्न में आश्चर्यजनक ढंग से यह पूछा गया कि उत्तर प्रदेश की मौजूदा सरकार के अब तक के कार्यकाल में कितने ब्राह्मणों की हत्या हुई, कितनों के अपराधियों को सजा दे हो पाई, कितनों को असलों को लाइसेंस मिले और कितनों को लाइसेंस निरस्त कर दिया।
जी।
ये चौंकाने वाला घटनाक्रम है। इसके राजनीतिक निहितार्थ हैं और भारतीय जनता पार्टी निश्चित तौर पर इस पर असहज होगी। आपके विधानमंडल दल का सदस्य यह बात कहां पूछ रहा है? विधानसभा विधानमंडल दल की बैठक में पूछे आदमी लोकतंत्र के अधीन आएगा। क्या अभिव्यक्ति की आजादी है? ठीक है, पूछ रहे हैं। उन्होंने तो विधायक होने के चलते जो विशेषाधिकार प्राप्त होता है सदन के सदस्य को, उसका उपयोग करते हुए सरकार से लिखत पढ़त में पूछ लिया।
कि भाई बताओ। मुझे लग रहा है ये जो घटनाक्रम है ये बीजेपी के अंदर की जो खदबदाहट है उसकी ओर इशारा करता है। खदबदाहट तो है, इससे तो इनकार नहीं हो सकता। उसके क्वांटम पर विवाद हो सकता है कि कितनी बड़ी खदबदाहट है या छोटी खदबदाहट है, लेकिन कुछ तो चल रहा है और जो कुछ चल रहा है उसी का मुजाहिरा है ये सवाल। अन्यथा किसी अपनी पार्टी के विधायक को यह पूछने का प्रश्न ही नहीं उठता। यह प्रश्न ही अपने आप अपनी सरकार के प्रति एक वो जताता है कि मेरी सरकार का प्रदर्शन ठीक नहीं। यह भाव परिलक्षित होता है इस प्रश्न से ही, अन्यथा इस प्रश्न का अस्तित्व ही नहीं आता। ऐसी परिस्थिति का निर्माण क्यों हुआ उत्तर प्रदेश में? जो बात विपक्ष कह रहा था वही बात अगर आपके पार्टी का विधायक कहने लगेगा तो विपक्ष की बात तो काटी जा सकती है किसी भी तर्क से, लेकिन जब अपना कहे तो क्या तर्क दीजिएगा? और इस प्रश्न का क्या उत्तर आएगा नहीं आएगा, सरकार जाने, विधानसभा अध्यक्ष जाने, हृदय जी। लेकिन यह प्रश्न तो सैकड़ों साल सचिवालय में जिंदा रहेगा, यह प्रश्न तो कहीं नहीं जा सकता। जो गोली छूट गई बंदूक से वो वापस नहीं आ सकती। अब ये विधानसभा के सचिवालय की प्रॉपर्टी हो गई और ये हमेशा रहेगी। ये परिस्थिति मुझे लगता है भारतीय जनता पार्टी के बड़े नेताओं के लिए तात्कालिक तौर पर तो चिंता पैदा करने वाली है।